नमस्कार दोस्तों दोस्तों खून में प्रोजेस्टेरोन के स्तर की जांच progesterone test के द्वारा की जाती है। प्रोजेस्टेरोन एक हार्मोन है जो कि महिलाओं के शरीर में अंडाशय द्वारा बनाया जाता है। गर्भवती महिलाओं में ये हार्मोन गर्भनाल द्वारा बनाया जाता है और इस हार्मोन का मुख्य कार्य गर्भाशय को गर्भावस्था के लिए तैयार करना, गर्भावस्था को सहारा देना और लैक्टेशन यानी कि दूध स्रावित होने की प्रक्रिया के दौरान दूध बनाने में मदद करना है। महिला के शरीर में ओव्यूलेशन के बाद प्रोजेस्टेरोन का स्तर बढ़ता है, जिसका मतलब है मासिक धर्म चक्र के दूसरे भाग में, और इस समय गर्भाशय की परत मोटी होने लगती है ताकि गर्भधारण के लिए इम्प्लांटेशन हो सके। अगर कंसेप्शन यानी कि गर्भधारण नहीं होता तो प्रोजेस्टेरोन का स्तर गिर जाता है और मासिक धर्म हो जाता है। यदि गर्भधारण हो जाता है तो प्रोजेस्टेरोन का स्तर बढ़ने लगता है और ये स्तर गर्भावस्था के दौरान घटते बढ़ते रहते हैं और इसीलिए डॉक्टर महिला के प्रजनन की अवधि में प्रोजेस्टेरोन के स्तर की जांच कई बार करने की सलाह दे सकते हैं। किसी विशेष समय पर प्रोजेस्टेरोन का स्तर गर्भावस्था के असफल होने का, ओव्यूलेशन का या एक्टोपिक प्रेगनेंसी का संकेत दे सकते हैं। प्रोजेस्टेरोन के स्तर गर्भावस्था में मां के स्वास्थ्य से जुड़े भी हो सकते हैं और इस प्रकार से ये सही और स्पष्ट इलाज के बारे में भी बता सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो हम यही जानेंगे कि progesterone test kyu kiya jata hai. तो दोस्तों डॉक्टर कुछ स्थितियों की जांच के लिए progesterone test करवाने की सलाह दे सकते हैं, जैसे कि महिला में ओव्यूलेशन हो रहा है या नहीं इसकी पुष्टि करने के लिए, यदि महिला को पहले मिसकैरेज हो चुके हैं तो गर्भावस्था की वर्तमान स्थिति जानने के लिए, बांझपन का कारण जानने के लिए, एड्रिनल ग्रंथि से जुड़ी समस्याओं और किसी कैंसर का परीक्षण करने के लिए और बांझपन के लिए किए जा रहे इलाज का प्रभाव जानने के लिए। कभी-कभी कोई ट्यूमर होने के कारण भी महिला और पुरुष दोनों में प्रोजेस्टेरोन का स्तर असामान्य हो सकता है और इसीलिए पुरुषों को भी progesterone test करवाने की सलाह दी जा सकती है। और जैसा कि बताया जा चुका है कि प्रोजेस्टेरोन हार्मोन गर्भावस्था को सामान्य रखने में मदद करता है और इसीलिए जिन महिलाओं को मिसकैरेज होने का अधिक खतरा होता है उनमें प्रोजेस्टेरोन के स्तर की जांच लाभदायक साबित होती है। और अब हम दोस्तों जानेंगे कि progesterone test से पहले क्या तैयारियां की जाती है। तो दोस्तों स्टेरॉइड सप्लीमेंट और गर्भ निरोधक गोलियां टेस्ट के नतीजों को प्रभावित कर सकती है और इसीलिए यदि मरीज द्वारा ऐसी कोई भी दवाइयाँ सप्लीमेंट लिए जा रहे हैं तो इसकी जानकारी उसे डॉक्टर को दे देनी चाहिए। इसके अलावा यदि हर्बल सप्लीमेंट या नशीले पदार्थ का सेवन करते हैं तो इस बारे में भी डॉक्टर को बता दिया जाना चाहिए। डॉक्टर की सलाह के बगैर किसी भी दवा या सप्लीमेंट को लेना बंद न करें और ना ही उसकी खुराक में कोई बदलाव करें। डॉक्टर को अपनी पिछली पीरियड की तारीख भी बताएं, क्योंकि ऐसा हो सकता है कि वे किसी विशेष अवस्था में प्रोजेस्टेरोन हार्मोन का स्तर टेस्ट करने के लिए कहें। यदि progesterone test से पहले एक हफ्ते में व्यक्ति ने कोई थायराइड टेस्ट या फिर बोन स्कैन करवाया है तो इसके बारे में भी डॉक्टर को बताना ज़रूरी है, क्योंकि इनके कारण progesterone test के परिणाम प्रभावित हो सकते हैं।
और अब हम दोस्तों जानेंगे कि प्रोजेस्टेरोन टेस्ट कैसे किया जाता है। तो दोस्तों प्रोजेस्टेरोन टेस्ट करने में पाँच मिनट का समय लगता है। टेस्ट के लिए रक्त का सैंपल मरीज़ की बांह से लिया जाता है। सबसे पहले बांह पर एक इलास्टिक बैंड बांधा जाता है ताकि नस जो है वो साफ नज़र आए और इसके बाद बांह को साफ करने के लिए अल्कोहल युक्त दवा का प्रयोग किया जाता है। एक कीटाणु रहित सुई से ब्लड सैंपल लिया जाता है और इस समय कुछ लोगों को सुई लगने से चुभन हो सकती है जो कि जल्दी ही ठीक हो जाती है। और इसके बाद ब्लड एक साफ ट्यूब में निकाल लिया जाता है और बांह पर बैंडेज लगा दी जाती है और अंत में आगे के परीक्षण के लिए ब्लड सैंपल को लैब में भेज दिया जाता है। और अब हम दोस्तों जानेंगे प्रोजेस्टेरोन टेस्ट के परिणाम और उसके नॉर्मल रेंज के बारे में। तो सबसे पहले बात की जाए सामान्य परिणामों की, तो प्रोजेस्टेरोन टेस्ट के परिणाम नैनोग्राम प्रति मिलीलीटर में लिखे जाते हैं। प्रजनन उम्र की अलग अलग अवस्थाओं में इसकी वैल्यू अलग अलग हो सकती है। विभिन्न अवस्थाओं और उनसे जुड़ी नॉर्मल रेंज की बात करें तो प्यूबर्टी से पहले 0.1 से 0.3 नैनोग्राम प्रति मिलीलीटर, वयस्क की बात करें तो ओव्यूलेशन से पहले की अवस्था में 0.1 से 0.7 नैनोग्राम प्रति मिलीलीटर और ओव्यूलेशन के बाद की अवस्था में 2 से 25 नैनोग्राम प्रति मिलीलीटर। उसके बाद दोस्तों बात करें गर्भावस्था की, तो पहली तिमाही में 10 से 44 नैनोग्राम प्रति मिलीलीटर, दूसरी तिमाही में 19.5 से 82.5 नैनोग्राम प्रति मिलीलीटर और तीसरी तिमाही में 65 से 290 नैनोग्राम प्रति मिलीलीटर। रजोनिवृत्ति के बाद बात की जाए तो रजोनिवृत्ति के बाद एक नैनोग्राम प्रति मिलीलीटर से भी कम। हर लैब के अनुसार उसके परिणाम की वैल्यू अलग हो सकती है। व्यक्ति की उम्र, लिंग और स्वास्थ्य के बारे में जानकर उसके अनुसार ही डॉक्टर जो है वो वैल्यू का सही मतलब बता सकते हैं। प्रोजेस्टेरोन मुख्य तौर पर महिलाओं में ही स्रावित होता है, पुरुषों में प्रोजेस्टेरोन का स्तर दिखाई नहीं देता। उसके बाद दोस्तों बात की जाए असामान्य परिणामों की, तो जो महिलाएं गर्भवती नहीं हैं उनमें प्रोजेस्टेरोन के सामान्य से अधिक स्तर ओवरी में एक प्रकार के ट्यूमर होने के खतरे की ओर संकेत करते हैं, जिसे कि कोरियोन एपिथेलियोमा या लिपिड ओवेरियन ट्यूमर कहते हैं। और इस स्थिति में एड्रिनल ग्रंथि के ट्यूमर भी मौजूद हो सकते हैं। साथ ही साथ गर्भवती महिला में प्रोजेस्टेरोन का सामान्य से अधिक स्तर जुड़वा बच्चे होने या असामान्य गर्भावस्था होने का संकेत दे सकते हैं। गर्भावस्था में किसी प्रकार की असामान्यता मोलर प्रेगनेंसी का रूप ले सकती है। साथ ही साथ दोस्तों गर्भावस्था में प्रोजेस्टेरोन की सामान्य से कम वैल्यू मिसकैरेज या भ्रूण की मृत्यु की तरफ इशारा कर सकती है और जो महिलाएं गर्भवती नहीं हैं उनमें प्रोजेस्टेरोन का सामान्य से कम स्तर मासिक धर्म यानी कि ओव्यूलेशन न होने का संकेत हो सकता है और ऐसा हाइपोगोनाडिज्म नामक स्थिति के होने के कारण भी हो सकता है। तो दोस्तों आज की इस video में बस इतना ही। अगर आपको मेरी ये वीडियो और जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए और comment करना बिल्कुल भी ना भूलें। और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को कर लें सब्सक्राइब और बेल आइकन के बटन को ज़रूर क्लिक कर लें ताकि मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। Thanks for your time.